जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को हमेशा की तरह एक ज़बरदस्त टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अगर चैनल पे आप लोग नए हो तो, और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहां से जा करके आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। आपको वहां पे ए टू जेड जानकारी मिलेगी, यानी मैच से रिलेटेड सभी जानकारी मिलेगी आपको। हर एक मैच का वहां पे टीम मिलेगा, स्मॉल लीग का टीम मिलेगा, ग्रैंड लीग का टीम मिलेगा, ट्रम्प प्लेयर के बारे में जानकारी मिलेगी और आपको कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन मिलेगा। तो आप लोग वहां पे जाकर के टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले टिप्स एंड ट्रिक के बारे में। अब देखो, यह जो मतलब मान लो यह टीम ए है और यह टीम बी है, ठीक है, तो दो टीम होता है। अब दो टीम में यह जो मैं आपको बताने वाला हूँ यह हमेशा नहीं मिलेगा आपको, कुछ वैसा मैच होगा, मतलब 10 मैच में से दो मैच वैसा आपको मिलेगा, तीन मैच वैसा मिलेगा जहां पे यह ट्रिक अप्लाई होगा। लेकिन उसी मैच में आप लोग अच्छा से समझोगे तो आप लोग उसी मैच में ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग खेलोगे और अच्छा खासा अमाउंट जीतोगे, ठीक है। तो यह ट्रिक, ट्रिक क्या है कि मान लो यहाँ पे दो टीम है, एक यहाँ पे जो टीम है एक मजबूत टीम है और यहाँ पे जो टीम है थोड़ा सा कमज़ोर टीम है। जैसे यहाँ पे मजबूत टीम की बात करो तो जैसे यहाँ पे इंडिया मान लो, पाकिस्तान मान लो, ऑस्ट्रेलिया मान लो और यहाँ पे इंग्लैंड मान लो, ठीक है, न्यूजीलैंड भी मान सकते हो, ठीक है। ये सभी आपके जो है मजबूत टीम है। इधर से बात करो तो इधर से आप लोग को वेस्ट इंडीज मान सकते हो, आयरलैंड मान सकते हो, जिम्बाब्वे मान सकते हो, श्रीलंका मान सकते हो, ठीक है। ये सभी जो है आपके छोटे-छोटे टीम है, ठीक है, और ये सभी आप लोग के बड़े-बड़े टीम है, ठीक है। तो इन दोनों टीमों के बीच जब मैच होता है तब कैसे आप लोगों को टीम सेलेक्ट करना है, वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त ट्रिक मिलने वाला है। और ऐसे मैच में हर एक कोई गलती करता है जिसके चलते नहीं जीत पाता है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि स्मॉल लीग का टीम कैसे बनाना है, स्मॉल लीग के लिए कैप्टन एंड वाइस कैप्टन कैसे सेलेक्ट करना है, ग्रैंड लीग के लिए टीम कैसे बनाना है, ग्रैंड लीग के लिए सी एन बी सी कैसे सेलेक्ट करना है, ट्रम्प प्लेयर कहाँ आपको मिलेंगे, सब कुछ मैं आपको यहाँ पे जानकारी देने वाला हूँ। बस आपको वीडियो को अंत तक देखते रहना है, वीडियो स्किप करोगे तो आपको यह ट्रिक समझ में नहीं आएगी और फिर वैसा हमेशा की तरह आप लोग हारोगे, ठीक है। तो बस वीडियो को लाइक कर देना है और वीडियो को अंत तक देखते रहना है, ठीक है। अब मान लो यहाँ पे मान लो इंडिया और इधर से वेस्ट इंडीज या आयरलैंड का मुकाबला होने वाला है, इसके जस्ट बाद इंडिया और आयरलैंड के मुकाबला होने वाला है, ठीक है। तो इसमें कोई भी टीम सिलेक्ट करने जाएगा, कोई भी बंदा अगर टीम बनाने जाएगा तो कैसे टीम सिलेक्ट करेगा, यहाँ से लेगा टॉप फोर यहाँ से ले लेगा और इधर से फोर या फाइव इधर से ले लेगा, यानी कि नौ प्लेयर इधर से ले लेगा, इधर से पूरे बॉलर को कवर कर लेगा, इधर से पूरे बैट्समैन को कवर कर लेगा, ठीक है। और इधर से कोई सा भी मतलब इधर से ऑलराउंडर में, खास करके इधर से ऑलराउंडर में आएगा और यहाँ पे दो प्लेयर ले लेगा, ठीक है। ऐसा हर एक कोई कहेगा, करेगा, हर एक कोई करेगा। ऑलराउंडर से दो प्लेयर इधर से लेगा, इधर से टॉप फोर बैट्समैन को लेगा और इधर से सभी बॉलर को ले लेगा, इसका टीम फाइनल हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ऑलराउंडर उसी को लेगा जिसका यहाँ पे सिलेक्शन मतलब ज़्यादा होगा। जैसे मान लो यहाँ पे सिलेक्शन इसका साठ परसेंट से ज़्यादा है, ठीक है, उसी ऑलराउंडर को यह भी मतलब हर एक कोई रखेगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पे देखो, अगर आप लोग को स्मॉल लीग जीतना है और ग्रैंड लीग जीतना है तो इसके लिए आपको अलग-अलग टीम बनाना होगा। तो दोनों के लिए मैं आपको अलग-अलग स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो मान लो आप लोग स्मॉल लीग टीम जीतना चाहते हो, तो मतलब स्मॉल लीग जीतना चाहते हो तो उसके लिए टीम कैसे बनाना है, तो सबसे पहले उसके बारे में मैं बताता हूँ। अब देखो, हर एक कोई, हर एक कोई वही करेगा या स्मॉल लीग के लिए, खास करके स्मॉल लीग के लिए, ठीक है। यहाँ पे चार प्लेयर इधर से बैट्समैन में लेगा, इधर से पांच बॉलर लेगा, ठीक है, और इधर से दो ऑलराउंडर ढूंढेगा, ग्यारह प्लेयर मिल जाएगा। और यह हर एक मैच में होगा। तो जब आपको पहले से ही पता है कि हर एक कोई यहाँ से लिया है, यहाँ से लिया है, यहाँ से लिया है, अब आपको यहाँ पे स्मॉल लीग जीतना है तो आपको पता हो गया, मैंने आपको बता दिया कि कैसे कोई भी टीम सेलेक्ट करेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे स्मॉल लीग का टीम बनाना सिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे ग्रैंड लीग का टीम कैसे बनाना है ऐसे कंडीशन में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे स्मॉल लीग के बारे में। तो आपको स्मॉल लीग का प्लेयर यहाँ पे कैसे सिलेक्ट करना है, तो ध्यान से देखिएगा। अदर कोई यहाँ पे चार बैट्समैन में से चार बैट्समैन लिया है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, केवल तीन बैट्समैन लेना है। यहाँ पे हर एक कोई चार बैट्समैन लेगा, लेकिन आपको यहाँ पे तीन बैट्समैन लेगा लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको चार बॉलर लेना है, यहाँ पे आपको चार बॉलर लेना है, ठीक है, चार बॉलर। और इधर से आपको कोई एक ऑलराउंडर ले सकते हो अगर ज़रूरत पड़े तो, ठीक है, इधर से एक ऑलराउंडर आप ले सकते हो। कैसा ऑलराउंडर लेना है मैं वह भी आपको बताने वाला हूँ स्मॉल लीग के लिए। और इधर से बात करें तो इधर से हर एक कोई यहाँ पे ऑलराउंडर लिया है, लेकिन आपको यहाँ पे ऑलराउंडर मतलब चाहो तो एक ले सकते हो, अदरवाइज आपको कोशिश करना है कि इधर से एक बैट्समैन, ठीक है, यहाँ पे आपको एक ऑलराउंडर और इधर से, इधर से एक फास्टर बॉलर को लेने की कोशिश करना है। मैं आपको फिर से बता देता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे आपका जो डेथ ओवर में, ठीक है, जो डेथ ओवर में और पावर प्ले में बॉलिंग करता है उसका एक फास्टर बॉलर यहाँ से लेना, लेना है आपको, वह कोई नहीं लेगा। इधर ये मतलब जो कमजोर टीम है उसका फास्टर बॉलर हर एक कोई नहीं लेगा। आपको इधर से कोई ना कोई एक फास्टर बॉलर लेना है जो कि डेथ ओवर में और पावर प्ले में बॉलिंग करता हो। तो यहाँ पे आपको एक फास्टर बॉलर लेना है, यहाँ पे आपको एक ऑलराउंडर लेना है और यहाँ पे आपको एक बैट्समैन लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको सबको यहाँ से दो ऑलराउंडर लेना है, लेगा, लेकिन आपको यहाँ से केवल एक ऑलराउंडर लेना है और इधर से आपको एक बैट्समैन लेना है, तीन प्लेयर इधर से। और यहाँ पे आप आठ प्लेयर ले सकते हो, नहीं तो चाहो तो इधर से दो बैट्समैन ले सकते हो, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। आप लोग इधर से एक, यहाँ पे तीन बैट्समैन, चार में से आपको तीन बैट्समैन लेना है और यहाँ पे ऑलराउंडर में से एक ऑलराउंडर लेना है और आपको यहाँ पे चार बॉलर लेना है, ठीक है। और चार बॉलर में आपको कोशिश करना है कि दो फास्टर बॉलर और दो स्पिनर। यहाँ पे स्पिनर बॉलर भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि जब यह कमज़ोर टीम होता है ना तो इसके स्पिनर, इसके विकेट बहुत ही ज़्यादा निकाल देते हैं, ठीक है। तो ये स्पिनर दो बॉलर और दो फास्टर बॉलर। और यहाँ पे जो ऑलराउंडर की मैं बात कर रहा था वह, वह कैसा ऑलराउंडर होना चाहिए, जैसे हार्दिक पांड्या, ठीक है। हार्दिक पांड्या अगर आता है तो इसके जैसे जो बैटिंग और बॉलिंग, बैटिंग भी करे, जैसे टॉप ऑर्डर में फिफ्थ नंबर पे आकर के बैटिंग भी कर दे और तीन ओवर चार ओवर बॉलिंग भी करे, यानी कि प्योर ऑलराउंडर होना चाहिए, ठीक है। वैसे ऑलराउंडर को अपने टीम में रखना है। यह रहा आपका मतलब स्मॉल लीग का टीम। फिर से मैं बता देता हूँ, तीन बैट्समैन, एक ऑलराउंडर और यहाँ पे चार बॉलर, ठीक है। तो चार एक पाँच, पाँच तीन आठ हो जाएगा और इधर से एक बैट्समैन, एक ऑलराउंडर और एक आपको फास्टर बॉलर लेना है, स्पिनर नहीं लेना है। यहाँ पे आपको स्पिनर नहीं लेना है, ठीक है। फास्टर बॉलर लेना है, डेथ ओवर का बॉलर और पावर प्ले में जो बॉलिंग करता हो। उसके बाद ग्रैंड लीग की बात करता हूँ, यह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्रैंड लीग में भी हर एक कोई क्या करेगा कि इधर से नौ प्लेयर लेगा और इधर से दो प्लेयर, लेकिन आपको यहाँ पे आपको ऐसा नहीं करना है। आपको क्या करना है, इधर से चार प्लेयर लेना है, ठीक है, और इधर से आपको केवल और केवल सात प्लेयर लेना है। चार प्लेयर कैसे लेना है, जैसे मैंने यहाँ पे बताया कि आपको यहाँ पे एक या दो बैट्समैन ले सकते हो और यहाँ पे एक की जगह पे दो बॉलर ले सकते हो और ऑलराउंडर में एक ले, जैसे मान लो यहाँ पे दो अगर बॉलर ले लेते हो तो एक बैट्समैन ले लेना, दो बॉलर एक बैट्समैन और एक ऑलराउंडर, एक बॉलर दो बैट्समैन और एक ऑलराउंडर, ठीक है। इस तरीके से दो बैट्समैन एक ऑलराउंडर और एक बॉलर, चार, यानी कि चार प्लेयर इधर से लेना है और सात प्लेयर इधर से लेना है। हर एक कोई ऐसा नहीं करेगा, हर एक कोई इधर से केवल दो प्लेयर लेगा, ठीक है। लेकिन आपको ज़्यादातर इधर का हर एक प्लेयर तो हर एक कोई कवर कर ही लेगा, ठीक है। और ऐसा ही टीम आपको लाखों मिलेगा, लेकिन आपको यूनिक टीम बनाना है तो यूनिक टीम बनाने के लिए आपको ट्रंप प्लेयर यहाँ पे मिलेंगे। यहाँ पे इधर से जिम्बाब्वे के प्लेयर चाहे, चाहे आयरलैंड, चाहे श्रीलंका, चाहे वेस्ट इंडीज, इधर से आपको ट्रंप प्लेयर मिलेंगे, ठीक है। तो उसको लेना है। अब ऐसा बात थोड़ी है कि मान लो यहाँ पे 160 रन या 170 रन इंडिया बना लेता है तो इसका दो विकेट नहीं गिरेगा, इसका कम से कम दो विकेट, तीन विकेट या चार विकेट गिर ही जाएगा। 170 रन पर चार विकेट इसका गिरेगा ही गिरेगा इंडिया का कम से कम। तो उस वह विकेट कौन लेगा, इधर के बॉलर ही ना विकेट लेंगे। अब जब 170 रन यह बना देगा तो कम से कम मान लो यह टीम यहाँ पे चेजिंग करने जाएगी तो एक सौ 140 तो कम से कम बनाएगी ही बनाएगी। तो कौन बनाएगा, इधर से बैट्समैन नहीं तो यह ऑलराउंडर, ठीक है, यही ना बनाएंगे। अदरवाइज मान लो पहले यह बैटिंग करती है तो ऐसा थोड़ी है कि यह 50 रन पे ऑल आउट होगा, 50 रन पे ऑल आउट नहीं होगा। यह जब भी आउट होगा तो मान लो आपको कम से कम टी ट्वेंटी है तो 130 के अप्रॉक्स में तो रन 130 प्लस रन बना ही देगा। कितना भी कमजोर जिम्बाब्वे भी रहेगा तो 130 प्लस रन बना ही देगा। तो इसके बैट्समैन ही ना रन बनाएंगे, तो इसके बैट्समैन को कोई नहीं लेगा, सभी इसी इधर मतलब इसके पीछे भागेगा। तो आपको जैसा मैंने बताया ऐसा ही करना है। ऐसा गलती मतलब हर एक कोई करता है कि इधर से 9 प्लेयर ले लेगा, इधर से केवल 2 प्लेयर, ठीक है, और वो ऐसे टीम सेलेक्ट कर लेगा जिसका सिलेक्शन ज़्यादा हो, बस वहीं पे हार जाते हो। तो हार मतलब हर एक कोई हार जाता है। तो आपको मैंने जैसे बताया वैसा करोगे तो आप ज़रूर ऐसे मैच जब भी होगा इसमें अच्छा रैंक लाओगे, स्मॉल लीग में बहुत ही ज़्यादा पैसा कमाओगे और grand league, mini grand league में आप लोग रैंक 1 ला सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहां से जाकर के आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। वहां पे आपको फाइनल फ्री टीम मिलता है स्मॉल लीग का, ग्रैंड लीग का, ठीक है। तो आप लोग उसको जरूर ज्वाइन कर लेना और वीडियो को जरूर लाइक कर देना है, इससे मुझको मोटिवेशन मिलता है, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, राइट। चलिए, जय हिंद, जय भारत।